आज हमने बनाई है healthy rice bowl, यह एक one pot meal है जिसके यह कुछ healthy ingredients है, इसको बनाने के लिए पैन में आप oil लालो, उसके अंदर आप थोड़े veggies अपने choice के add कर सकते हो, जिसके onion, carrot, bell peppers, yellow, red, green, यह हमने जुकीनी भी add इसमें की है, यह सारे veggies सौटी करने के बाद, आप इसके अंदर salt add करो, अपने accordingly black pepper, red chili powder भी add कर सकते हो, और इसको mix करके, set it aside, and now उसी pan में, put some oil, paneer slices को भी sautay करो, यह एक one pot meal है, जिसके अंदर आपको protein और सारे nutrients साथ में आठे हैंगे, जिसके अंदर हमें chili plates को add कर के, coriander leaves भी add किये हैं, आप तहे तो अपने पोड़िंगे कुछ भी skip भी कर सक salt accent के दोनों साइब से cook कीजिए, अब उसी pan में आपने थोड़ा सा oil डालके, red chili flakes, oregano, fresh coriander डालके, boiled rice को आपने इसके अंतर सौते करना है, यह पहले से हमने boil किये होए थे, इसको सौते करने के बाद, यह आपके herb rice ready हो जाएंगे, हमने creamy sauce बनानी है, इन veggies के लिए, जिसके आपने बटर लिया, और बटर में डाला, आपने थोड़ा सा मैदा, और मैदा से पहले हमने थोड़ा garlic एट किया है, जो की finely chopped था, इसमें मिल्क डालके हमने sauce बना ली है, इसके lumps को आपने easily आपने काल पाएंगे, जब यह creamy sauce ready हो जाएंगे, इसके इंदर शेस्वन sauce डालके, black pepper और oregano डालके, आपने अपनी sauce को अच्छे से mix करना है, एक ही side में, circular motions में कुमा के, इसके बाद यह पहुँद अच्छी सी creamy sauce ready हो जाएगी, अपने sauté के हुए vegetables इसमें डाले, इसको mix करें, अगर और creamy चाहिए तो इसमें milk add करके, इसको creamy बनाएगे, यह आपके vegetables sauce में ready हो अब इस one pot meal बनाने के लिए हमने पहले rice डाले, इसमें veggies add किये, जो हमने creamy sauce के अंदर ready किये थे, और अब हम इसके उपर अपने sauté के हुए paneer रखेंगे, और हमारी one pot meal ready हो गई है, आप इसको lunch में खाईए, breakfast में खाईए, इनर में खाईए, like, follow and subscribe channel for more exciting recipes, thank you, serve it hot आपs झझा झाल